हेलो प्यारे साथियों, नमस्कार। Bhatner Entertainment यूट्यूब चैनल पे आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में अपनी इन्फॉर्मेशन देंगे कि बहुत से भाइयों के सवाल आते हैं कि जो बर्बरी नस्ल की बकरियां हैं वो पहली बार मतलब हीट में कब आती है और बच्चा कितने दिन बाद देती है। बर्बरी नस्ल और बिट्टल नस्ल के अंदर साथियों बहुत ज़्यादा डिस्टेंस है। बर्बरी नस्ल का एक अलग फीचर है, बिट्टल नस्ल के अंदर एक कुछ एक अलग फीचर है। दोस्तों, अगर अपने बात करेंगे इस वीडियो में बर्बरी नस्ल की, बर्बरी नस्ल की अगर कोई पठिया अगर आज जिसने बच्चा बच्चा दिया, मतलब आज जिसका बच्चा पैदा हुआ है, तो बर्बरी नस्ल की जो पठिया होती है वो कम से कम चार पाँच लगभग पाँच महीने की जो पठिया होती है वो हीट में आ जाती है, मतलब गाभी क्रॉसिंग होने के लिए रेडी हो जाती है। पर उस बकरी को अपने को क्रॉस नहीं करवाना है साथियों। वजह ये रहती है कि अगर आप इसको जैसे ही ये हीट में आई जब और आते ही आपको इसने क्रॉसिंग करवा दिया तो इसकी जो दूध की कैपेसिटी है वो भी बहुत कम हो जाएगी। दूसरा, बच्चा भी कमज़ोर पैदा होगा और आपकी बकरी आने वाले टाइम के अंदर कभी भी एक अच्छी बकरी नहीं बन पाएगी। दूसरी बात इस वीडियो में करेंगे, दूस, दूसरी बात यह है कि जब भी आपकी 11 से 12 महीने की पठिया हो जाए, मतलब कम से कम 10-11 महीने की पठिया होने के बाद ही आपको इसको क्रॉसिंग करवाना है। और अगर एक आइडियल वेट की अगर अपने बात करें तो 25 केजी barbari bakri का एक आइडियल वेट होना चाहिए। इससे कम अगर वेट है तो आप आपकी बकरी को क्रॉस मत करवाइए। और उसको अगर मतलब इस, इस बार क्रॉसिंग के लिए रेडी हुई बकरी हीट में आई तो आप उसको अच्छा डाइट प्लान दीजिए। और 25 केजी की जब बकरी हो जाए, मतलब एक फिक्स नहीं है 25 केजी, 24, 25, 22, 23, 24 केजी की बकरी हो तभी आप उसको क्रॉस कराना है। इससे कम वेट की जो गोट है उसको क्रॉस नहीं करवाना है दोस्तों। दूसरी बात इस वीडियो के अंदर अपने करेंगे कि जो भी कि बकरी, जो बर्बरी बकरी है वो कितने महीने की गाभिन होने के बाद कितने टाइम में बच्चा देती है। यही साथियों, अगर बिट्टल और बर्बरी का मैंने आपको इस वीडियो को शुरू में बताया कि अलग अलग फीचर है। जो बर्बरी फीमेल है साथियों वो 145 मतलब दिन का टाइम लेती है और जो बिट्टल की होती है वो 150 दिन से ऊपर निकाल देती है। मतलब बर्बरी है वो कम से कम बिट्टल के और बर्बरी में बच्चा देने के अंदर 10 दिन का डिस्टेंस रहता है, क्योंकि ये कि शॉर्ट ब्रीड है और ये जो बिट्टल नस्ल होती है ये एक लार्ज ब्रीड है। तो इसका ये भी एक प्लस पॉइंट है कि जो बर्बरी नस्ल की बकरियां होती है वो थोड़ा बिट्टल नस्ल की बकरी के कंपैरिजन जल्दी बच्चा देती है। ओके साथियों, वीडियो के अंदर यही दो इन्फॉर्मेशन थी जो जिसमें बहुत से भाई सवाल करते हैं कि बर्बरी नस्ल के बारे में इस इस टॉपिक पे वीडियो बनाइए, तो आज इस टॉपिक को कवर किया है। और Bhatner Entertainment यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है साथियों, क्योंकि इसी तरह की इन्फॉर्मेशन और हेल्पफुल जानकारी आपको इसके अंदर मिलती रहती है। धन्यवाद साथियों।